हेलो डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बेहतर होंगे। तो साथियों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं class 9th के जो है सोशल साइंस का मॉडल पेपर देखने वाले हैं, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि आपको एग्जाम में काफ़ी इससे मिलने वाला क्वेश्चन है। तो हम लोग एक एक करके क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, आपको ऑब्जेक्टिव भी मिलेगा एग्जाम के दिन, ठीक है। तो आप लोग वो भी वीडियो देख लीजिएगा। तो अभी पहले हम लोग बात कर लेते हैं पहला क्वेश्चन। उससे पहले कि अगर साथियों पहली बार है चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। पुराने हैं तो लाइक करना ना भूलिएगा। फ्रांस की राज्य क्रांति के समय वहाँ के राजा कौन था? तो प्यारे बच्चों बता दें कि यहाँ के जो थे सो राजा कौन थे? तो फ्रांस के राज क्रांति जो हुआ था सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुआ था। एकदम ध्यान रखिएगा कब हुआ था, तो सत्रह सौ नवासी। क्वेश्चन यहाँ से भी पूछेगा, ठीक है, कि कब हुआ था क्रांति फ्रांस की, तो सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुई थी। और वहाँ के राजा उस समय कौन थे? तो लुई सोलहवां थे। राइट जो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी जो है एकदम बिल्कुल सही है, लुई सोलहवां हो जाएगा। इन्हीं लुई सोलहवां ने क्या कहे, क्या कहा था? मेरी इच्छा ही क्या है, मेरी इच्छा ही कानून है। ये इन्हीं का कथन है, मेरी इच्छा ही कानून है, ठीक है। तो आप लोग सुन के ध्यान रखिएगा क्या बोला था लुई सोलहवां ने, मेरी इच्छा ही मेरी कानून है, ठीक है। और बात कर लेते हैं यहाँ पे लुई चौदहवां के बारे में पूछता है, तो इसने बोले था, बोला था मैं ही राज हूँ। क्या बोला था? मैं ही राज हूँ। इसका जो कथन था ये यहाँ से भी क्वेश्चन रहेगा, मैं ही राज हूँ। और इसने कहा था मेरी इच्छा ही कानून है। क्या बोला था? मेरी इच्छा ही कानून है। और ध्यान रखिएगा इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रांस की राज क्रांति के समय वहाँ के राजा जो थे लुई सोलहवां। चलिए I hope आप लोग समझ गए होंगे। चलिए दो नंबर क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। राष्ट्र संघ अपने उद्देश्य में असफल क्यों हो रहे हैं? तो प्यारे साथियों बता दें कि यहाँ पर जो है सॉरी हाँ यहाँ पर राष्ट्र राष्ट्र संघ अपने उद्देश्य में असफल क्यों हो रहा है? तो ये जो है सिंपल सी बात, विभिन्न राष्ट्रों के निजी स्वार्थ के कारण, यानी जो है सरकारी चीज़ पर जो है निजी यानी हक जमाना जो है यही इसी कारण से जो है राष्ट्र संघ अपने उद्देश्य में असफल हो रहे हैं। तो चलिए आप आगे बढ़ते हैं तीन नंबर क्वेश्चन। तीन नंबर क्वेश्चन देखें, राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? तो इसका जो राइट आंसर जो हो जाएगा आपका दस जनवरी उन्नीस सौ बीस ईस्वी में हुआ था, ठीक है। एकदम सही आंसर है, ठीक है, एकदम राइट आंसर। और यहाँ से क्वेश्चन काफ़ी आपको मिलने वाला है। तो चलिए प्यारे साथियों, प्यारे साथियों इसको जो है आपको सभी बच्चों के पास शेयर कर देना है, ठीक है। अगर आप पहली बार हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आपको टेंथ का भी चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव देंगे, ठीक है। चैप्टर वाइज टेंथ का भी ऑब्जेक्टिव इस पर मिलने वाला है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, सबसे अलग सबसे हट के आपको सोल्यूशन मिलेगा इस पर, ठीक है। तो प्रथम विश्व युद्ध कब प्रारंभ हुआ था? तो बता दें कि प्रथम विश्व युद्ध जो है सो कब चालू हुआ था? तो चौदह, चौदह, सत्रह मई, सॉरी यहाँ नहीं, ये जो हुआ था उन्नीस सौ चौदह में हुआ था, ठीक है। चार नंबर का जो हो जाएगा आपका अठारह जुलाई उन्नीस सौ चौदह में स्टार्टिंग हुआ था, ठीक है। चार, चार, अठारह जुलाई और उन्नीस सौ चौदह ईस्वी से शुरू हुआ था और उन्नीस सौ अठारह ईस्वी तक चला था, ठीक है। यानी पाँच साल का ये युद्ध चला था प्रथम विश्व युद्ध, ठीक है। राइट आंसर जो हो जाएगा यहाँ पर सी हो जाएगा। प्रथम विश्व में दो राष्ट्र में बट बट गए थे पूरा दुनिया, ठीक है, धुरी राष्ट्र और एक थे मित्र राष्ट्र, ठीक है। चलिए पाँच नंबर क्वेश्चन, प्रथम भारत में सर्वप्रथम आया था, कौन आया था? तो पुर्तगाली आए थे, ठीक है। राइट जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, पुर्तगाली आए थे। कब आए थे? तो सत्रह मई को, सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में पुर्तगाली यात्री वास्को डिगामा ने आए थे, आया था, ठीक है। वास्को डिगामा आया था जो भारत का भी खोज किया है। चलिए छः नंबर क्वेश्चन आगे बढ़ते, I hope आप लोग समझ रहे होंगे। लेनिन की मृत्यु कब हुई थी? तो प्यारे बच्चों बता दें लेनिन की जो मृत्यु कब हुई थी? तो 1924 ईस्वी में हुई थी। राइट जो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। और 1921 में लेनिन ने नई आर्थिक नीति बनाया था, ठीक है, ये बात भी ध्यान रखिएगा। नई आर्थिक नीति का जो है लागू कब हुआ था? तो ये जो हुआ था 1921 ईस्वी में लेनिन के द्वारा स्थापित किया गया था। चलिए अठारह सात नंबर क्वेश्चन बात करते हैं, अठारह सौ तीस ईस्वी में फ्रांस ने किस देश पर अधिकार किया था? तो यहाँ पे बता दें आठ नंबर सात नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर अल्जीरिया, राइट जो आंसर सी हो जाएगा। इसके अलावा भी हॉलैंड आर पर भी कर लिया अधिकार, ठीक है, हॉलैंड पर भी किया था, स्विट्जरलैंड पर भी किया था अधिकार, ठीक है, स्विट्जरलैंड और सार्डिनिया, सार्डिनिया पर भी किया था। तो यहाँ पर स्पेस नहीं लिख नहीं लिख पा रहा हूँ, आप लोग ध्यान रखिएगा। अल्जीरिया के अलावा हॉलैंड, स्विट्जरलैंड और साइ-, सार्डिनिया पर, ठीक है, यानी स्वीडन पर भी कर लिया था अधिकार, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आठ नंबर क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात संसार में दूसरी बड़ी शक्ति का रूप में रूप में किस देश का उदय हुआ था? तो रूस का हुआ था, ठीक है, संयुक्त राज्य रूस बहुत ही शक्तिशाली, ठीक है, अब सीधे रूस बोला जाता है, संयुक्त राज्य रूस का जो है उत्पत्ति हुआ था। राइट जो आंसर हो जाएगा आपका ये जो है एकदम बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, रूस। चलिए नौ नंबर क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं, वास्को डी गामा समुद्री मार्ग से भारत कब आया था? तो आप लोग को ऊपर ही बताए थे कि कब आए थे, तो सत्रह मई चौदह सौ ईस्वी को आए थे, ठीक है, सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे ईस्वी का, ठीक है, सत्रह मई, डेट भी ध्यान रखिएगा, कहीं कहीं पूछ देता है। सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा आए थे भारत, और भारत का खोज भी किए थे वास्को डी गामा ने ही। चलिए दस नंबर क्वेश्चन बढ़ते हैं, अमेरिका की खोज किस वर्ष की गई थी? तो प्यारे बच्चों बता दें अमेरिका की जो खोज है कोलंबस ने चौदह सौ बिरानवे ईस्वी में किया था। राइट जो आंसर हो जाएगा आपका बी हो जाएगा, ठीक है, किसने किया था? तो कोलंबस ने किया था, ठीक है। कभी कभी इस क्वेश्चन पर कंफ्यूज होते हैं, अमेरिगो वेस्पुसी भी होता है, लेकिन दोस्तों बता दें यहाँ पर कोलंबस सबसे पहले प्रयास किया था खोजने, बट इसके रास्ता में इनकी मृत्यु हो गई थी, तब जाके अमेरिगो वेस्पुसी ने आगे बढ़ा। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, मार्टिन लूथर कहाँ के रहने वाला था? तो प्यारे बच्चों मार्टिन लूथर जो थे कहाँ के रहने वाले थे? तो ग्यारह नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका So Italy, France, Germany France, Germany और पुर्तगाली। तो ग्यारह नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका जर्मनी के रहने वाले थे, ठीक है। राइट जो आंसर हो जाएगा मार्टिन लूथर जो थे आपको जर्मनी के रहने वाले थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन है, अमेरिका का नाम किसके नाम पर पड़ा? तो बता दें साथियों अमेरिगो वेस्पुसी के नाम पर। राइट जो आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। कोलंबस सिर्फ खोज किए थे बट ये मर गए थे, आगे बढ़े थे अमेरिगो वेस्पुसी ने, उन्हीं के नाम पर अमेरिका का नाम पड़ा अमेरिका। चलिए आगे बढ़ते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन, ज़्यादा समय लेंगे, आप लोग का समय कीमती है। अमेरिका का राजधानी कहाँ है? तो दोस्तों वाशिंगटन, ठीक है। राइट आंसर सी हो जाएगा। यही वहाँ के प्रथम राष्ट्रपति थे, ठीक है। अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो वाशिंगटन थे, ठीक है। राष्ट्रपति वाशिंगटन थे और ये वाशिंगटन इन्हीं के नाम पर राजधानी इनका है, अमेरिका का राजधानी वाशिंगटन है, ठीक है। तो तेरह का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका, सो क्या हो जाएगा? तेरह का राइट आंसर सी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, चौदह नंबर क्वेश्चन। तो चलिए चौदह नंबर, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको टेंथ का भी चैप्टर वाइज साइंस मैथ या सभी का ऑब्जेक्टिव मिलेगा, आपको सब्जेक्टिव भी इस पर मिलेगा एग्जाम के दिन, ठीक है। सुबह में आपको मैथ मिल जाएगा इस पर। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन है, अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम में अंग्रेजों का सेनापति कौन था? तो प्यारे बच्चों यहाँ क्वेश्चन समझिएगा, अंग्रेजों की सेनापति कौन था, ठीक है, अंग्रेजों का सेनापति कौन था? तो यहाँ पर जो बता दें इसका जो आंसर हो जाएगा यहाँ ऑप्शन में नहीं है, ठीक है, वैसे आप कर्नवालिस मार सकते हैं अगर नहीं है तो, लेकिन जॉर्ज तृतीय थे, ठीक है, अंग्रेज के सेनापति थे जॉर्ज तृतीय थे, ठीक है। और अमेरिका के सेनापति कौन थे? तो वाशिंगटन जो थे अमेरिका के सेनापति थे, एकदम ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर पूछ रहा है अंग्रेजों का सेनापति, तो ध्यान रखिएगा। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किस राज्य की राजधानी सर्वाधिक, किस राज्य की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो किस राज्य की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो यहाँ पे बता दें उत्तर प्रदेश जो है सबसे अधिक है और ये प्रथम स्थान पर आते हैं जनसंख्या वृद्धि में, ठीक है। और महाराष्ट्र है इसका स्थान दूसरा है जनसंख्या की दृष्टि में, ठीक है, दूसरा स्थान। और हम लोग बिहार का जो है तीसरा स्थान जनसंख्या सर्वाधिक में है, ठीक है। पहला स्थान उत्तर प्रदेश जिसका राजधानी लखनऊ, महाराष्ट्र जिसका राजधानी मुंबई और बिहार जिसका राजधानी पटना है, ठीक है। तीसरा स्थान पर बिहार जो है जनसंख्या की दृष्टि में हम लोग तीसरे स्थान पर आते हैं और प्रथम में है यूपी, उत्तर प्रदेश। पृथ्वी के क्रोड पर कौन से दो पदार्थ पाए जाते हैं? तो निकिल और लोहा जो है सो पाए जाते हैं। राइट जो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, निकेल एन आई और क्या हो जाएगा लोहा एफ ई हो जाएगा, ठीक है, लोहा एफ ई। चलिए आगे बढ़ते हैं सत्रह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप पे जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक है? तो किस पे है? तो सत्रह नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर हो जाएगा आपका दक्षिण अफ्रीका, अफ्रीका हो जाएगा, सीधे अफ्रीका हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर अफ्रीका हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा आपका अफ्रीका, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अठारह नंबर क्वेश्चन, भारत की वार्षिक जनसंख्या वृद्धि दर कितनी है? तो एक दशमलव सात है, राइट जो आंसर ये हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा एक दशमलव सेवन। चलिए उन्नीस नंबर, तिब्बत में ब्रह्मपुत्र को किस नाम से जाना जाता है? तो तिब्बत में जो है ब्रह्मपुत्र नदी को किस नाम से जाना जाता है? उन्नीस नंबर क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो सांगपो के नाम से, ठीक है, राइट जो आंसर ए हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र कौन है? तो सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र जो है थार है, ठीक है। राइट जो आंसर ये हो जाएगा, थार जो है जैसलमेर होता है, ठीक है, जैसलमेर होता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्या होता है, जैसलमेर होता है, जैसलम, जैसलमेर, ठीक है, जो राजस्थान में, जगह का नाम है जैसलमेर, जो कि राजस्थान में थार, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन। सारे क्वेश्चन गैस है, समझिए, सारे क्वेश्चन जो है मॉडल पेपर का है, क्वेश्चन इसी टाइप का आपको एग्जाम में मिलने वाला है। ग्रीष्मकालीन वर्षा का प्रदेश कौन है? तो ग्रीष्मकालीन वर्षा का प्रदेश कौन है? तो इक्कीस नंबर क्वेश्चन है। तो इक्कीस का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका मानसूनी प्रदेश, राइट जो आंसर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा I think. चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन है, विषुवतीय प्रदेश में वर्षा कब होती है? तो विषुवतीय क्षेत्र जो होते हैं वहाँ पे वर्षा कब होती है? तो बाईस नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका सालों भर होता है, ठीक है, एकदम सी हो जाएगा राइट आंसर, सालों भर होता है, ठीक है। चलिए यानी बारह मास होता है, इसे बोल सकते हैं लोग बोल सकते हैं। तेईस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल वर्षा का एक कारण है? तो वायु प्रदूषण के कारण, ठीक है। राइट जो आंसर हो जाएगा आपका एकदम डी सही हो जाएगा। वायु प्रदूषण में क्या होता है, सी ओ टू की मात्रा बढ़ जाता है, एस ओ टू का मात्रा बढ़ जाता है, H two S O four की मात्रा बढ़ जाता है। तो इस सब पर इन्हीं सारे प्रदूषण के कारण जो होता है अम्ल वर्षा होता है, ठीक है, अम्ल होता है। तो सॉरी देखिए यहाँ पे अम्ल वर्षा होते हैं इन्हीं सब के कारण। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन है, गरीबी गरीबी का सबसे कम अनुपात किस राज्य में है? तो सबसे कम अनुपात जब पूछा जाता है तो यहाँ पर हो जाएगा सी हो जाएगा, जम्मू और कश्मीर सबसे कम अनुपात है। यहाँ क्वेश्चन समझिएगा सबसे कम अनुपात है, सबसे अधिक कहेगा तो उड़ीसा हो जाएगा गरीबी में सबसे अधिक, और सबसे पूरे गरीब आते हैं पूरे राज्य भारत में तो सबसे गरीबी में बिहार आते हैं, और पिछड़ेपन राज्य है सो सबसे पिछड़ा राज्य बिहार होता है। तो क्वेश्चन आपको यहाँ से रह सकता है। चलिए पच्चीस, दो हज़ार एक की कुल जनसंख्या में गरीबी का का अनुपात कितना था? तो कितना था? तो 25 जो नंबर का राइट जो आंसर हो जाएगा आपका 25 नंबर का वो था 26 परसेंट था, 26 राइट जो आंसर हो जाएगा आपका बी 26 परसेंट। चलिए 26 नंबर क्वेश्चन, बिहार में गरीबी रेखा के नीचे कितने प्रतिशत लोग हैं? तो 40 प्रतिशत से भी अधिक, यानी 40 प्रतिशत से भी प्लस लोग जो हैं गरीबी रेखा के के नीचे है, ठीक है, गरीबी रेखा से भी ऊपर है। राइट जो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी जो हो जाएगा एकदम सही हो जाएगा। सत्ताईस नंबर, संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो 9 दिसंबर 1946 की जो हुई थी। राइट जो आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी, सो एकदम सही हो जाएगा, एकदम राइट आंसर 9 दिसंबर 1946। चलिए आगे बढ़ लेते हैं अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, भारत कब संप्रभुता लोकतंत्रात्मक गणराज्य बना था? तो कब? 26 जनवरी 1950 को बना था। ये आप लोग को पता होगा, जिस दिन हमारे देश में संविधान लागू हुआ था उसी दिन संप्रभुता लोकतंत्रात्मक गणराज्य जो है सो हमारा भारत बन गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं उनतीस नंबर क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यहाँ से आपको कंपटीशन तक भी पूछा जाता है क्वेश्चन, ठीक है, और ये जान नहीं छोड़ता, यहाँ से क्वेश्चन आपको बहुत सारे एग्जाम में पूछा जाता है, यूपीएससी बीपीएससी में भी। संविधान प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन है? तो प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष हैं वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी हैं। राइट जो आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है।
और अस्थायी अध्यक्ष इसका पूछा जाएगा तो अस्थायी अध्यक्ष होते हैं सो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी होते हैं, ठीक है, जो भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे, ठीक है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी जो हैं सो अस्थायी अध्यक्ष थे संविधान सभा के, ठीक है, और अस्थायी के थे सच्चिदानंद सिन्हा थे। चलिए स्पेस नहीं था इसलिए नहीं लिखे, सच्चिदानंद सिन्हा अस्थायी अध्यक्ष अध्यक्ष थे संविधान सभा के। भारतीय संविधान कब अंगीकृत किया गया था, कब लागू किया गया था? अंगीकृत मतलब लागू कब किया गया था? यहाँ पर देखिए अंगीकृत मतलब अंगीकृत नहीं लागू कर दिया गया, तो 26 जनवरी 1950। तीस का जो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए जो हो जाएगा एकदम सही हो जाएगा तीस का, ठीक है, तीस का ऑप्शन ए हो जाएगा सही। चलिए इकतीस नंबर क्वेश्चन कुछ उसी प्रकार से क्वेश्चन है ऊपर वाले जो हम लोग देखे हैं। भारतीय संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो आप लोग को पता है बी आर अंबेडकर, यानी बाबा भीमराव अंबेडकर। राइट जो आंसर सी हो जाएगा भीमराव अंबेडकर। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे ये अस्थायी अध्यक्ष थे। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? एकदम ध्यान रखिएगा क्वेश्चन ये जो काफ़ी बार आपको क्या कहते हैं कंपटीशन में पूछा गया है। तो सच्चिदानंद सिन्हा जो थे अस्थायी अध्यक्ष थे। चलिए आगे बढ़ते हैं बत्तीस नंबर क्वेश्चन, भारतीय संघ के अंतर्गत किस राज्य को मिलान का अधिकार अधिकार दिया गया है या किसे है? तो अधिकार किसे है? तो यहाँ पर बता दें संसद को है। बत्तीस का जो राइट आंसर हो जाना चाहिए I think सी हो जाएगा, एकदम सही सी हो जाएगा सांसद। चलिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन, मौलिक अधिकारों का संरक्षण है, तो मौलिक अधिकारों का संरक्षण क्या है? तो तैंतीस नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका सर्वोच्च न्यायालय, ठीक है, राइट आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए चौंतीस नंबर, संपत्ति का अधिकार एक है कानूनी अधिकार, ठीक है, संपत्ति का जो अधिकार है एक कानून अधिकार है, हम सभी का अधिकार है, ठीक है, यानी संपत्ति का अधिकार हम सभी का अपने संपत्ति का अपना अधिकार होता है। चलिए पैंतीस, सांसद के दोनों सदनों का सत्रावधान करने का अधिकार किसके पास है? तो ये किसके पास है? सांसद के। देखिए सांसद के दोनों सदनों के सत्रावधान करने का अधिकार किसके पास है? पैंतीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा। इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा राष्ट्रपति जी के पास होते हैं, राष्ट्रपति के, ठीक है। और अभी वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है, ये क्वेश्चन आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वर्तमान वाले आप लोग को एकदम ध्यान रखना है। वर्तमान में जो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी हैं, ठीक है, और उपराष्ट्रपति हैं एम वेंकैया नायडू। तो वर्तमान में कौन क्या है वो आपको ध्यान रखना है, एकदम क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। भारत के चौथे राष्ट्रपति कौन थे? तो वीवी गिरी थे। राइट आंसर एकदम ए जो है आपका एकदम सही आंसर है, एकदम राइट आंसर है। चलिए सैंतीस है, राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए क्या आवश्यक नहीं है? देखिए ये क्वेश्चन में आपको थोड़ा सुनने में अजीब लगेगा, इसका आंसर देखने के बाद आप और अजीब लगेगा। राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए क्या आवश्यक होता है? आवश्यक नहीं होता है, नहीं होता है तो वो पढ़ा लिखा नहीं हो सकता है तो भी राष्ट्रपति बन सकते हैं। यानी जो है आयु पैंतीस वर्ष होना चाहिए, सांसद चुने जाने की योग्यता रखता हो और देश का नागरिक हो, अन्यथा पढ़ा लिखा थोड़ा कम भी होगा तो वो राष्ट्रपति बन सकते हैं। ये आपको सुन के अजीब लगा होगा, लेकिन इसका जो आंसर है सो एकदम राइट है, आप कहीं भी देख सकते हैं। चलिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। राष्ट्र स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। चलिए उनचालीस नंबर क्वेश्चन, भारत के किस प्रधानमंत्री की मृत्यु देश के बाहर हुई थी? लाल शास्त्री, ठीक है, लाल बहादुर शास्त्री जी। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, बिल्कुल सही। चालीस नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में किस प्रकार की शासन प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो किस प्रकार की की गई है? तो यहाँ जो है संविधान में संसदात्मक किया गया है। राइट जो आंसर सी हो जाना चाहिए I think. चलिए चलिए इकतालीस नंबर क्वेश्चन, राज्यसभा के सदस्यों के कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल जो होता है छः वर्ष का होता है। राइट जो आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका सी हो जाएगा छः वर्ष। तो दोस्तों कैसा लग रहा है वीडियो कमेंट करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर कर दीजिए, ठीक है। चलिए आपको टेंथ में भी देंगे एकदम चैप्टर वाइज साइंस मैथ सारे का देंगे चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जो कि आपको एग्जाम में धकाधक मिलेगा, एकदम सबसे अलग सबसे हटके थोड़ा देंगे, ठीक है। और सॉल्यूशंस कभी कभी आपको भी भी आई चैप्टर मतलब सब्जेक्टिव भी देंगे टेंथ का, ठीक है। किस राज्य का लोकसभा एवं राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है लोकसभा एवं राज्यसभा के। तो ये जो हो जाएगा उत्तर प्रदेश में जो है लोकसभा और राज्यसभा दोनों का प्रतिनिधित्व अधिक है। लोकसभा जो है वहाँ जो है लोकसभा की सीटों की जो है अस्सी है, लोकसभा सीटों की जो है इकतीस है, ठीक है। लोकसभा सीट जो है इकतीस है और राज्यसभा जो है आपको नहीं सॉरी राज्यसभा इकतीस है, ठीक है, और लोकसभा जो है वहाँ अस्सी सीट है, ठीक है। यूपी में जो है उत्तर प्रदेश में आपको अस्सी वो है लोकसभा सीट, ठीक है, और राज्यसभा सीट जो है इकतीस वो है, ठीक है, इकतीस वो। तो एकदम यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है आपको। चलिए तैंतालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, भारत की संसद ने राष्ट्रीय रोजगार गारंटी अधिनियम कब पारित किए थे? तो कब पारित किए थे? तो तैंतालीस का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका 2005 में पारित किए थे। राइट जो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी जो है एकदम सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे क्वेश्चन देखते हैं। चौवालीस नंबर क्वेश्चन जो काफ़ी ध्यान रखने वाले क्वेश्चन है, लाइफ में भी ये सारे क्वेश्चन काम देंगे आपको। अर्थशास्त्र के जनक कौन है? तो दोस्तों बता दें अर्थशास्त्र के जनक है जे एस मिल है। राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। यानी जो इसका नाम जो है आप लोग को सिंपल सी बात ऐसे ध्यान रखना है, एडम स्मिथ, ठीक है, एकदम ध्यान रखना है, एडम स्मिथ जो है इन, इनको जो है इकोनॉमिक्स का जनक बोला जाता है, ठीक है, यानी अर्थशास्त्र के जनक बोला जाता है एडम स्मिथ को, ठीक है। ए एस यानी ए से एडम, एस से स्मिथ होता है, ठीक है, और मिल। चलिए आगे बढ़ते हैं पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, किसने कहा कहा अर्थशास्त्र चयन का विज्ञान है? तो किसने कहा था चयन का विज्ञान है? तो जॉन जॉन रॉबिन्स ने कहा था, ठीक है। राइट जो आंसर हो जाएगा आपका ये हो जाएगा जॉन रॉबिन रॉबिन्स। राइट जो आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, कंफ्यूज नहीं हो जाएगा, जॉन रॉबिन्स ने कहा था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं छियालीस, सरकार ने नई आर्थिक नीति की घोषणा कब की? तो कब की थी? छियालीस नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका, सो छियालीस का आंसर आपका हो जाएगा उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी। राइट जो आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए ऑप्शन जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए सैंतालीस, भारत में योजना आयोग की गठन योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो योजना आयोग की गठ की जो है स्थापना कब हुई थी? सैंतालीस नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर 1950 ईस्वी में, ठीक है, 1950 ईस्वी में योजना आयोग का स्थापना हुआ था, ठीक है। चलिए अड़तालीस नंबर क्वेश्चन, राष्ट्र ग्रा, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? तो उन्नीस अक्टूबर 1980 में हुआ था। राइट आंसर जो हो जाएगा यहाँ पर आपका सो ए हो जाना चाहिए I think अड़तालीस का आंसर, ठीक है। चलिए उनचास नंबर क्वेश्चन देखते हैं, भारत में प्रथम पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब की गई थी? पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो उनचास नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी से किया गया था। राइट आंसर यहाँ पर सी हो जाना चाहिए, यहाँ पर सी, ठीक है, सी हो जाना चाहिए। कहीं कहीं पर एक अप्रैल उन्नीस सौ बावन भी रहता है, तो यहाँ पे कन्फ्यूज है थोड़ा, आप लोग देख लीजिएगा। अगर जानते हैं तो आप लोग कमेंट जरूर करिएगा, बट यहाँ पे गलत नहीं आपको बताने का कोशिश करूँगा, पूरे सही बताने की कोशिश करूँगा। I think ये आंसर होना चाहिए, ठीक है, तो एकदम आपका इंपॉर्टेंट है। चलिए पचास नंबर क्वेश्चन है, हरित क्रांति के फलस्वरूप किस फसल के उत्पादन में सबसे अधिक वृद्धि हुई थी? तो गेहूं के, ठीक है, राइट जो आंसर हो जाएगा यहाँ गेहूं के, ठीक है, गेहूं और ऑप्शन धान भी होना चाहिए, धान गेहूं धान एक साथ होना चाहिए, धान, लेकिन सबसे अधिक हुआ था गेहूं का, ठीक है, गेहूं के फसल पर जोर दिया गया था। तो दोस्तों हम आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल और काफ़ी एग्जाम में मिले, ये गॉड से ईश्वर से ये प्रार्थना करते हैं और माँ शारदे से ये आशा करते हैं, दुआ करते हैं ये सारे क्वेश्चन मिले आपको काफ़ी। तो दोस्तों हो सकता है क्वेश्चन बताने में किसी क्वेश्चन में उलट पुलट हो गया होगा, या फिर बोलने क्रम में, या फिर टिक मारने के समय में, ठीक है, तो इसको आप लोग दिल पे नहीं लीजिएगा, तो क्षमा करेगा, तो मिस्टेक थोड़ा हो गया होगा, मैं भगवान नहीं हूँ, हो सकता है इंसान ही हूँ आप लोग की तरह ही, तो कुछ मिस्टेक भी हुआ होगा, तो इसके लिए क्षमा करेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में आपको मैथ का सब्जेक्टिव और हिंदी का भी सब्जेक्टिव लेकर, साइंस का भी लेकर, सारे लेकर मिलते हैं तो अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।